कोलकाता केस जैसे ममता बनर्जी के लिए लोगसभा चुनाव से भी ज्यादा मुश्किल हो गया है यूँ तो इसका चुनाव से कोई वास्ता नहीं है लेकिन राजनीती में कहते हैं कि नेताव के लिए चुनाव से मुश्किल समय कोई नहीं होता है और वो भी उस नेता के लिए जो पहले से ही सब्ता में हो ममता बनर जी ने उस चुनोती को तो आसानी से पार कर लिया था तमाम एकजिट पोल को गलत साबित करते हुए राज्ये में सबसे ज़ादा लोगसवा सीठे भी लाई लेकिन कोलकाता में ट्रेनी डॉक्टर के रेप मडर के बाद जैसे वो अपनी राज्येतिक जीवन की सबसे बड़ी चुनोती का सामना कर रही है कोलकाता में आज छात्र और राज्ये कर्मचारी संगटनों के परदर्शन ने सरकार को जरूर सोचने पर मजबूर कर दिया होगा विरोत कर रहे लोगों ने हावडा से लगे संत्रा गाची में बेरिकेटिंग तोड़ दी इसके बाद पुलिस ने लाठी चार्ज किया भीड को तीतर बितर करने के लिए आसू गैस के गोले भी छोड़े गए और वाटर कैनन का इस्तमाल किया गया ये सब खत्म भी नहीं हुआ था कि बीजेपी ने 28 अगस्त को 12 घंटे का बंद बुलाया है मतलब ममता दीदी के लिए मुश्किले अभी कम होने वाली नहीं है प्रिलाल तो ऐसा ही लगता दिख रहा है कोलकाता रेप मडर केस में हर दिन कुछ नया खुलासा हो रहा है और उससे बंगाल सरकार की परिशानी भी बढ़ रही है अब अमेरिका के एक डॉक्टर ने ममता दीदी की परिशानी को बढ़ा दिया है दरसल अमेरिका में रहने वाले डॉक्टर ने आरजी कर मेडिकल कॉलिज और अस्पताल में ट्रेनी डॉक्टर के साथ हुए क्रूर बलतकार और हत्या के बाद जवाब देही को लेकर सवाल उठाया है न्यूज एजनसी पीटी आई से बात करते हुए बिल एंड मैलिंडा गेट्स फाउंडेशन में पॉलियो टीम के उपनी देशक डॉक्टर आनंद शंकर बंदोपार्द्या ने इस घटना पर शर्म और दुख्य वक्त करते हुए कहा है कि मैं गुस्से में हूँ शर्मिंदा ह खिलाफ इस जगनने अपरात के खिलाफ लड़ रहे हैं और साथ ही सरकार के खिलाफ भी अपनी आवाज उठा रहे हैं कोलकाता में पले बड़े बंदोपार्द्याय ने कलकत्ता नेशनल मेडिकल कॉलिज एंड होस्पिटल में काम करने के अपने समय को याद किया और कहा कि हमारे साथ कई महिलाएं भी काम करती थी लेकिन कभी किसी ने असुरक्षित महसूस नहीं किया बंदोपाद्याय ने फ्रंट लाइन स्वास्त्य कर्मियों की सुरक्षा सुनुचित करने में विफल रहने के लिए प्रशासन की आलोचना करते हुए कहा कि हिंसक हमले लंबे स जवाब देही तै की जाएगी जूनिया डॉक्टरों के हरताल पर बंदोपाद्याय ने कहा कि डॉक्टरों नर्सों और पेरामेडिकल स्टाफ से ज्यादा कोई भी मरीजों की पीड़ा को नहीं समझ सकता है और मैं इनका समर्थन करता हूँ कोलकाता केस में सीबियाई लग आही जाता है ऐसे में कहना मुश्किल है कि ममता सरकार की मुश्किले आखिर कब कम ही होंगी और कब पीड़िता को न्याय मिलेगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ शुक्रिया